नमस्ते फ्रेंड्स, मैं हूं Dhananjay. इसी महीने के 19 तारीख को netanyahu के घर के ऊपर एक ड्रोन से अटैक होता है। जिस वक्त ये ड्रोन से अटैक किया जाता है उस वक्त netanyahu अपने घर पे नहीं होते हैं। और अगर हम बात करें netanyahu के या इनके जगह कोई और भी अगर होते तो किसी भी देश का अगर हेड ऑफ स्टेट के ऊपर अगर अटैक होता है या किसी भी तरीके से अगर सिक्योरिटी ब्रीच होता है तो वो ऑटोमेटिकली एक ग्लोबल न्यूज़ बन जाता है। यहाँ पे एक बहुत ही कॉमन सेंसिकल जो सवाल बनता हुआ हमें दिख रहा वो ये है कि चाहे हम बात कर ले यूएस का या Israel का, तो ये सारे कुछ उन चुनिंदा देशों में से एक हैं जो बढ़ चढ़कर अपने Air Defense सिस्टम के बारे में वो बातें करते हैं। चाहे आयरन डोम हो गया या डेविड स्लिंग हो गया, इन सब के बारे में कुछ इस तरीके से प्रमोट किया जाता है कि ये एक ऑलमोस्ट एक अभेद्य किला है। तो यहाँ पे एक बहुत ही बेसिक सवाल है कि जब आपके पास इतने एडवांस Air Defense सिस्टम हैं या इससे रिलेटेड जो इंटरसेप्टर या रडार सिस्टम है, तो इन सभी चीज़ों को एक छोटा सा ड्रोन किस तरीके से चकमा दे के अपने टारगेट को वो सक्सेसफुली हिट कर दिया। सो यहाँ पे मैं किसी भी तरीके से Israel का, यूएस का या किसी और देश का जो Air Defense सिस्टम है उसकी बुराई करना नहीं है, बल्कि कुछ पॉइंट्स को हाईलाइट करना है। जैसे कि ऑलमोस्ट दुनिया के सभी मशीन्स वगैरह हो गए या टेक्नोलॉजी हो गए, सभी में कुछ ना कुछ लूप होल, सभी में कुछ ना कुछ कमियां होते हैं। और उसके बाद अगर आप अपने दुश्मन के साथ अधिक वॉर में उलझते हैं या फ्रीक्वेंटली अगर आप वॉर में उलझते हैं, तो जितना आप अपने दुश्मन को नोटिस करते हैं उतना ही दुश्मन भी आपको नोटिस करता है। तो कहने का यहाँ पे मतलब है कि अगर Israel हमास को नोटिस करता है या उसके अंदर क्या कमियां हैं अगर उसको नोटिस करता है, तो सेम काम हमास, हिजबुल्लाह या ईरान के द्वारा भी किया जाता है। नॉर्मली जो Air Defense system Israel use करता है, अगर उसके हम कैपेबिलिटीज़ के बारे में बात करें तो वो उन्हीं सब rockets या मिसाइल को detect कर पाता है जिसमें कुछ एक स्पेसिफिक अमाउंट ऑफ उसमें मेटल्स वगैरह यूज़ किए गए हों कि जब वो ऑपरेट करता हो तो उससे जो हीट जनरेट होता हो, जब तक कि वो एक थ्रेशहोल्ड को पार नहीं करेगा तब तक जो Israel के Air Defense सिस्टम है वो उसको कैप्चर नहीं कर पाएगा। और जहाँ तक हम बात करें एक, कुछ एक लमसम स्पीड के बारे में, तो अगर इसको हम माइल्स में समझना चाहें तो अगर कोई भी रॉकेट या missiles जिसका स्पीड थाउजेंड माइल्स से कम हो तो उसको detect कर पाना काफ़ी मुश्किल होता है। और वहीं पे अगर हम बात करें ड्रोन का, तो फिलहाल ऐसा कहीं पे भी उम्मीद नहीं है कि जो ड्रोन का स्पीड रहेगा वो एज़ कंपेयर टू वो मिसाइल के स्पीड को मैच करेगा। तो कहने का मतलब है कि जो कैपेबिलिटीज़ Air Defense सिस्टम में इंक्लूड किया गया है उस कैपेबिलिटीज़ का इस्तेमाल ना करके उससे हम लोअर वर्जन का कुछ ऐसे एक्सप्लोसिव को बनाएं या कुछ ऐसे चीज़ का इस्तेमाल करें जो कभी भी वो एयर डिफेंस सिस्टम उसको डिटेक्ट ही नहीं कर पाएगा। अगर मैं दूसरा एग्जाम्पल आप लोगों के सामने रखना चाहूँ तो जिस माइक का मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ, तो इस माइक को जो आवाज़ मिलेगा, अगर वो एक सर्टन लिमिट के बाद अगर मैं अपनी आवाज़ या अगर मैं चुप रहूँगा तो ये माइक उस आवाज़ को कैप्चर नहीं कर पाएगा। तो आप रफली कुछ ये समझ लें कि ये एक एयर डिफेंस सिस्टम है, तो मैं क्या करूँगा कि मैं चुपचाप हो जाऊँगा, तो वो जो चुपचाप वाला जो पूरा मोमेंट या जो पूरा एक एको क्रिएट होगा एटमॉस्फेयर, उसी एटमॉस्फेयर का इस्तेमाल किया जा रहा Drones के द्वारा। तो यहाँ पे फिर सवाल में भी दिमाग में ये आ सकता है कि क्यों ना हो कि हम एयर डिफेंस सिस्टम के जो फ्रीक्वेंसीज वगैरह हैं या जो उसके रडार हैं या उसमें जो रडार सिस्टम इंक्लूड किए गए हैं उसको हम और कम कर दें। तो यहाँ पे जो प्रॉब्लम होगा वो ये होगा कि फिर वो बहुत सारे चीज़ों को फिर वो कलेक्ट करना शुरू कर देगा। तो जब आपके पास डेटाज बहुत सारे हो जाते हैं तो उसमें से फिर रियल टाइम में ये मान पाना कि कौन सा सही है कौन सा गलत है वो कहीं ना कहीं और चैलेंजिंग हो जाएगा। तो जहाँ तक बात किया जाए एयर डिफेंस सिस्टम के फ्रीक्वेंसीज वगैरह को कम करने का, तो वो चीज़ कहीं ना कहीं और भी डिजास्टर हो जाएगा Israel के लिए। और ये जो मैंने एग्जाम्पल कोट किया ये मेरा एग्जाम्पल नहीं है, बल्कि ये उन सब एक्सपर्ट्स का एग्जाम्पल है जो ड्रोन के ऊपर काम करते हैं। तो यही सबसे बड़ा वजह है, या ये कह लें कि यही वजह है कि क्यों एक ड्रोन का इस्तेमाल करके हिजबुल्लाह सक्सेसफुली अपने टारगेट को हिट कर पाया। और जहां तक बात किया जाए हिजबुल्लाह के बारे में, तो मेजॉरिटी ऑफ लोगों को बस यही मालूम है कि हिजबुल्लाह एक आर्म्ड ग्रुप या एक टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है, लेकिन अभी भी बहुत कम लोगों को मालूम है कि हिजबुल्लाह एक पॉलिटिकल पार्टी है। बहुत हद तक हम कह सकते हैं कि वो काफ़ी एक पावरफुल ग्रुप है और बहुत सारे आपको आर्टिकल्स ऐसे मिल जाएंगे जो ये क्लेम करते हैं कि हिजबुल्लाह ही एक वो ऐसा पहला पॉलिटिकल पार्टी है जिसके पास इतने सारे आर्म्स मेंबर हैं, मेंबर्स हैं। साल 1979 में ईरान में होता है इस्लामिक रेवोल्यूशन और ऑफिशियल फॉर्मेशन होता है हिजबुल्लाह का साल 1982 में। तो इसका ये मतलब होता है कि हिजबुल्लाह के पीछे का जो फॉर्मेशन का जो एक दिमाग था या एक जो बहुत बड़ा ताकत था वो ईरान था। और आज के डेट में जो सीरिया के प्रेसिडेंट है बशर अल असद, वो भी बहुत हद तक सपोर्ट करते हैं हिजबुल्लाह को, और बशर अल असद को सपोर्ट करते हैं रशिया यानी कि व्लादिमीर पुतिन। तो अगर हम इस पूरे चीज़ को बहुत ही आराम से देखेंगे तो हमें एक गोल सर्कल बनता हुआ दिख रहा, यानी कि एक ग्रुप बनता हुआ दिख रहा। तो यहाँ पे हमें एक बात समझ में आ जाना चाहिए अब तक कि जो मिडिल ईस्ट है वो कहीं ना कहीं दो पावरफुल देशों के बीच में वो पिस रहा। एक तरफ तो यूएस है, दूसरी तरफ रशिया है। और यहाँ तक हमें सुन के बस यही समझ में आया होगा कि हिजबुल्लाह या तो एक टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है या तो वो एक आर्म्ड ग्रुप या एक रेजिस्टेंस ग्रुप है जिसको कि बनाया गया है ईरान के द्वारा। लेकिन एक जो बहुत बड़ा पॉइंट हम कहीं ना कहीं मिस कर रहे हैं वो ये है कि हिजबुल्लाह के क्रिएशन के पीछे या हमास के क्रिएशन के पीछे Israel का भी इतना ही बड़ा रोल है।
कहने का मतलब है क्योंकि ऑलमोस्ट अनकंडीशनल सपोर्ट किया जाता है यूएसए के द्वारा Israel को, तो Israel क्या करता है कि अपने अननेसेसरी फोर्स का इस्तेमाल करता है। तो जब आप एक लिमिट के बाद अधिक जब आप फोर्स का इस्तेमाल करते हैं तो वो जो गुस्सा होता है वो कहीं ना कहीं लोगों के अंदर वो पनपता रहता है। तो वो जो गुस्सा है वो फिर क्रिएट होता है किसी न किसी न किसी तरीके से एक एक्सट्रीमिस्ट फॉर्म में या किसी न किसी तरीके से एक वो आर्म्ड ग्रुप का फॉर्मेशन को वो सपोर्ट करता है। और साथ में अगर हम बात करें तो जो आज का हमास है जिसके बारे में netanyahu बढ़ चढ़कर बुराई करते हैं, अगर आप थोड़े से और हिस्ट्री को रेफर करेंगे तो आपको मालूम पड़ेगा कि ये वही हमास है जिसको कि किसी टाइम पे netanyahu या उनके जो आइडियोलॉजी से संबंधित जो लोग हैं वो सपोर्ट किया करते थे। तो कहने का यहाँ पे ये मतलब है कि जियोपॉलिटिक्स में जो चीज़ हमें दिखता है वो एग्जैक्टली वही हकीकत हो, ऐसा नहीं होता है। और जहाँ तक बात किया जाए इस कॉन्फ्लिक्ट के बारे में तो ये अपने आप में काफ़ी बड़ा टॉपिक है और काफ़ी कॉन्ट्रोवर्शियल टॉपिक है। तो जो कहने का यहाँ पे मतलब था कि हिजबुल्लाह के फॉर्मेशन के पीछे जितना ईरान रिस्पॉन्सिबल है ऑलमोस्ट उतना ही रिस्पॉन्सिबल आपका Israel भी है। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफ़ी चाहूँगा। मैं चाहूँगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you. Take care. Goodbye.